और शाम को तो ऐसा अद्भुत नज़ारा दिखा हाटा में, यह सारा जनमानस इनके आने पे जो है का नाम है कि हाटा में जुट गया है। अब तो लड़ाई का नाम चुनाव जीते हुए हैं, अब कितने वोटों से जीतेंगे ये अब लड़ाई हमारी।
अच्छा, अब ये तय करना।
Audio Jungle. Audio Jungle.
हाटा विधानसभा क्षेत्र में है और यहाँ से भाजपा के एक प्रत्याशी को टिकट दिया गया है, मोहन वर्मा जी। ये समर्थक इनके साथ खड़े हुए हैं। आइए हम लोग जानते हैं कि इनकी क्या मंशा है, क्या बताना चाह रहे हैं अपने प्रत्याशी को लेकर।
जी सर, पहले तो का नाम है जिस दिन टिकट ही मिला मोहन वर्मा जी को, पूरे क्षेत्र में का नाम खुशी की लहर दौड़ गई। जी सर, जी सर, जी सर, जी सर, उसमें कहीं दो राय नहीं है।
आपको ऐसा लगता है कि हम चुनाव जीत चुके हैं?
इसीलिए क्षेत्र में हम लोग जा रहे हैं तो गांव-गांव में जनमानस जो हम लोगों को का नाम है कि जो तवज्जो दे रहा है, उसमें जो है का नाम है हम लोग की और जो है ऊर्जा बढ़ रही है। और ये मान के चलिए कि हम कम से कम डेढ़ लाख डेढ़ लाख वोट पाएंगे, इससे कम नहीं पाएंगे, ये हमारा मानना है और ये पूर्ण विश्वास है।
चलिए, आप एक वरिष्ठ कार्यकर्ता हैं भाजपा के, तो भाजपा के अगर कार्य नीतियों को देखा जाए तो कहीं ना कहीं विपक्ष घेर रहा है, तो क्या इसका इस पर चुनाव पर प्रभाव पड़ेगा कि नहीं?
नीचे हमारे यहाँ तो ऐसा नहीं है, और जगह हो सकता है, लेकिन लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ कहीं कोई विपक्ष नहीं घेर रहा है। हमारे यहाँ एकदम एक तरफा।
नहीं नहीं, विपक्ष तो सार्वजनिक तौर पे घेर रहा है ना, भा-, पूरे भाजपा को घेर रहा है, नहीं इसका कुछ असर पड़ेगा आपके?
हाँ, सार्वजनिक हाँ सार्वजनिक नहीं, हमारे यहाँ नहीं पड़ेगा। सार्वजनिक तौर से है घेर रहा है, लेकिन हमारे यहाँ इसका असर नहीं है। हम लोग चुनाव एकदम क्लियर है कि जीत चुके हैं।
हाटा में कुछ नहीं।
अंतर यह है कि पिछले हाँ फॉर्मेलिटी पूरा करना है हम लोगों को।
सिर्फ घोषणा करना बाकी है।
अब हम कितने ज़्यादा वोट से जीतेंगे, पिछले बार तो हम लोग एक लाख चार हज़ार, लेकिन इस बार आशा कर रहे हैं हम लोग, अब पब्लिक का मूड जैसा है, हम लोग डेढ़ सौ ऊपर जाएंगे।
चलिए, क्या बताना चाह रहे हैं आप? युवा, अ, समर्थन दे रहे हैं और युवा के तौर पे आप जिस समाज से आते हैं तो कैसे विश्वास पैदा हो पा रही है, पार्टी कैसे विश्वास पैदा कर रही है?
सबसे पहले तो आपको मेरी तरफ से धन्यवाद। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि 2014 के बाद जब केंद्र में नरेंद्र मोदी जी की सरकार बनी तो एक नारा चला, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास। आपको मैं बता रहा हूं कि पिछले सत्रह के बाद उत्तर प्रदेश के अंदर एक दंगा नहीं हुआ। आप 2012 से 17 के बीच में आप देख लीजिए, अगर दंगा होता था तो वहाँ नाच भी नचाया जाता था। ये हम जो समाजवादी पार्टी में मुस्लिम नेता जो लोग हैं, एजेंट बन के काम कर रहे हैं, उनको मैं बता देना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी जैसी कोई भी विश्वसनीय पार्टी नहीं है। और
आपको पता है कि कितने मुस्लिम कैंडिडेट को भाजपा ने टिकट दिया है?
देखिए, मुस्लिम कैंडिडेट को नहीं दिया है, इस
आपने कहा ना कि सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, तो क्या उस समाज से उनके प्रति विश्वास नहीं है?
विश्वास है, ले, लेकिन हमारी परसेंटेज अभी उतनी नहीं बन पाई है।
फिर टिकट क्यों नहीं मिला?
परसेंटेज धीरे धीरे बन रहा है। आप देखिए, एक अपना दल गठबंधन से भारतीय जनता पार्टी के समर्थन से प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे हैं अब्दुल्ला आजम के खिलाफ, वो भी हमारे गठबंधन से ही हैं।
और आपको मैं बता रहा हूँ कि पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर एक माहौल बन गया है, चाहे हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, जो भी धर्म के लोग हों, उनका बस एक ही नारा है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। और उत्तर प्रदेश में फिर से पूज्य महाराज जी की सरकार बनाने का संकल्प लेके लोग चल रहे हैं। गांव-गांव बस यही संकल्प चल रहा है।
समर्थन में क्या बताना चाह रहे हैं?
देखिए, बताना यही है, आज विधानसभा तीन सौ चौंतीस हाटा में चुनाव चल रहा है। प्रत्याशी हमारा घर घर जा करके जनसंपर्क कर रहे हैं और आशीर्वाद भी मिल रहा है, भरपूर आशीर्वाद जनता दे रही है, इसमें दो राय नहीं है। और देखिए, हम लोग हमारे प्रत्याशी को देख चुके हैं, ऐसा नहीं देखना है, हमने चार साल नगर पालिका के इस पूरे परिधि में देखा है विकास कैसा हुआ है। और विकास ही नहीं, एक ऐसा जनसेवक चुन करके पार्टी ने हम लोगों को दिया है जो चार साल से हम देख रहे हैं लगातार डेली बाय डेली फेसबुक और व्हाट्सएप के माध्यम से आप देख सकते हैं, आप निकाल भी सकते हैं उनके आईडी से, डेली किसी न किसी गरीब और किसी असहाय व्यक्ति का सहयोग वो डेली करते रहते हैं। तो ऐसे जनसेवक हमारे बीच में हैं, तो हमें बहुत ज़्यादा बताने क्या
मतलब इनकी व्यक्तिगत छवि अगर बात किया जाए तो कहीं ना कहीं जन अनुकूल है।
बहुत सुंदर है सर। अब बताऊं आपको, आप हम तो हम लोग मान लीजिए सहयोगी हैं, साथ में चल रहे हैं। आप आम जनमानस से पूछिए, देखिए कितना विश्वास लोगों का है मोहन वर्मा के प्रति। लगातार इनके सहयोग में जब हम गांव में जा रहे हैं प्रचार प्रसार के लिए, जनसंपर्क करने के लिए, अपने आप जनता की भीड़ उमड़ पड़ रही है और गले में फूल मालाओं से लोग लाद दे रहे हैं।
चलिए, अब ये तो आने वाला चुनाव तय करेगा कि सबका साथ, सबका विश्वास और सबका विकास कितना फलीभूत हो पाता है, ये आने वाली दस तारीख, दस मार्च की तारीख तय करेगी।